हेलो व्योवन वेलकम टू स्ट्रेशोकर्ट सेयर स्ट्रेश विकम्स इजियर पहले किया है दिए साइकोलोजी दे विच जिरॉम ब्रूनर दी थियोरी इस दबाई डिटेल दे विच इस वीडियो विच गल करांगे इस तो पहला पर जिन्नी वी थियोरी कर चुक्यों और आए बटन ते क्लिक करके देख सकते हो एमसे क्यूजी प्रैक्टिस भी कर सकते हो तो अगर तुसी इविच दी प्रैक्टिस करना चांद दो तो उस दे कॉटेंट और पेडागोजी दी सब्सक्राइब करो बैल आइकन प्रैस करके ओलते जरू कर लो तक कि इस तरह दी सारी वीडियो दी नोटिफिकेशन नहीं हो पांदी ता प्लीज टेलिग्रम चैनल नो जरू जोएन करो तो नो पीडियास भी हो तो ही मिलन गया सो दी लिंक थे डिस्क्रिप्शन बॉक्स तो मिल जाएगा शुल कर दे अपनी वीडियो नो आज आपकर करने वाले जिरू ब्रूणर दी थे ओरी ऑपा सब तो मेरा दाज ही है जी जो में नोट करने वाली गल है जिरू ब्रूणर जो है उन्ना दी थे तो नाम है इसकावर लर्निंग थेया है चिए वह जो एक आफि इंपोटेंट पॉइंट है जरों ढूर्ण दी जो ठीक नेम है और डिसकवरी लर्निंग थेया है जिस तरह पर आज दी कोगनेटिव व्यर्पेंट थेयोरी है जिस तरह वेगोश्की दिशो कल्चुरल डिवल्मेंट थेया है कॉल भी moral development theory है उसे तरह जिरों ब्रुनर दी discovery learning theory है इनन नो cognitive constructivist क्या गया क्योंकि इनने अपना विकास खुद कर देने अपनी सोच नो खुद कर देने खुद कर देने खुद डिसकवर करके बिल्कुल पियाजे दी ठेविरी देन आधा इन रिडिडविशरा हो मिल्दा सी जो हूग फढ़ जरों ब्रुनर पारे पाल मिल देने खुद कर देने खुद so अगया पना ठोड़ा जया जरों ब्रुनर बारे पढ़ ले नहीं आ ही जिन जरर्न बॉनर ते थिरी काफी चोटी थे कोई काफी लंबी चोटी थे थी तरी निया जी पढ़ी तो काफी थे जी विचेनाने कोग्निटिफ याने के इंटरीजंस कंस्ट्रक्टिव इस्टे ज़ड़ा फॉकूस किता है उन्हों बच्चानों डिस्कवरी लेर्नीग दे थूँ उन्होंने किया कि बच्चा अपनी लर्निंग जड़े अपना सिखे था और डिसकरी दे थे थूँ इस तो इलावा इना ने जो Stages of Learning इना ने देती है Stages of Learning दे विचे तिन Stages इना ने देती सब तो पहला है Inactive, दूसरी या Iconic, तीसरी है Symbolic स्वेच चीज़ तो सी याद रख्यों ना दे, Theories दे Stages of Development दे तिन नेम है Inactive, Iconic, Symbolic इना नो inactive stages, Iconic Stages या symbolic stages भी क्या दने या Iconic reported Inactive Represential, Iconic Represential, Symbolic Represential भी क्या दने इस तो इलावा inactive is also called concrete इस नो concrete stage भी या Concrete Represential भी बोले जान दे, Iconic नो pictorial representation भी बोले जान दे And symbolic नो abstract representation भी बोले जान दे सबतों पहला अपा अधर निम है कंप्रेट जो बच्चा है वह हो कंप्रीट चीज न लार्णिंग लेंगा तुछ करके तो इंफोर्मेशन लाय सकते हैं जिनना वह देख सकते हैं तो ऊढ़िए लेंदै उसनों यह प्ल्यारी बिल्कुल प्याही दी सेंसे इस टेज दी तरह ह यह बच्चा है वह सेंसी देनाल अपनी मोटर अक्टिविटीज देनाल इंफोमेशन गेन कर दें इस दे वी सीम है कंक्रीट इसलिए इसनों बोल ला गया है क्योंकि इस देविच मूरत चीजां उद्याने जिनन वह देख सके हाथ लगा के छूब सके टच कर सके से स्टेज द अपनी मोटर अक्टिविटीज दे थ्रू ही इंफोमेशन जिडिया हो गेन कर दें प्याजी चीज देविच बचा जो है हर एक चीज नों चुएगा सब तो पहला चायो कोई वी है चायो जानवर ही क्यों ना होवे एंड उस तो बाद उसनों टेस्ट करके उस तो इंफोमे इस तरहां दी सारी नोलेज ओ खुद डिसकवर कर दा है खुद अपनी पाइकटिव पाइस्पेशन दे थ्रू पर्ली स्टेज दे विच ओ प्रकेट चीज ने थे इंफोमेशन लेंदा है अपनी सेंसे इंसे नों यूज करके इंफोमेशन लेंदा है ऑपा अनिक्टिव र कोशिश करेगा तो इन एक्टिव स्टेज होगी लेकिन तो बात हए उसनों अगशेट धी पिक्शर भी दिखा होगे बुख दे विच सारी छीजा फोटो देखके पढ़ देने या टीवी दे देख देने, movies देख दे हैं, तो उन्हा सारी pictures तो उन्हों जड़ी information गेंग कर दे हैं, store कर दे हैं, अपने, यह नहीं है कि picture जड़ी उन्हों दिमाग देवीचे store हो जाएगे, तो उस information वो future देवीचे use भी करेगा, उस information वो recall भी कर पाएगा, इस stage देवीचे बचे उन pictures दे थू चीज़ां सिखन लग जान दे हैं, इसलिए तिन तो 6 साल तक दी जो study है, जो curriculum है, उस देवीचे pictures जड़ी हैं नहीं होना दे curriculum, देवीचे सब तो ज़्यादा बुक्स देवीचे pictures जड़ी हैं सब तो ज़्यादा रखी जान दे हैं, क्योंक विचारां बारे भी जड़ा, बचा सोचन लग जान दा है, समझन लग जान दा है, उसनों याद करन लग जान दा है तो बाद देवीचे recall भी कर सकता है, तो सब तो पहला मूरत तो शुरू हुन दा है, लेकिन symbolic मूरत चीज़ां बारे भी जड़ा हो सिखना शुरू कर दिन सिंबोलिक स्टेज दे विचों अमूरत चीज़ां बारे सिंबल जे तुरू लेंगोज दे थुरू जड़ा हो सिखना शुरू कर दिन दा है, लेंगोज नो चंगी तरह समझन लग जान दा है, तो इन तिनने स्टेज़ां दे विचों दी हुन दे हुए, एक बच्चे दे थे विचे वर्ड सुनिया होएगा, लेकिन इस सब्तों पहला वर्ड एक कंसेप्ट जड़ा है, वह दिता गया से जिरूम ब्रूनर दिता रहा, तो एक्जाम दे विच अगर तुनों क्वेशन आन दा है कि स्कैफोल्डिंग वर्ड सब्तों पहला किस ने दिता है, स्कैफो भिचनी आनिए, बच्चे नी उसे अडल्ड द्वारा दिती जानदी या, डेल्ड मतलब है कि उस पर्सं द्वारा दिती जानदी है, जो उस कंसेप्ट दे वीच उस प्रॉब्लम दे वीच जिसनो एक बच्चा सौल्व कर रहे है, उस तो उस बच्चे तो ज्यादा इंफो पीच्छ्यूं हटा लिती जानतिक्त्त प्रोब्लम सोल्फ कर सकें जो च्टेंग को लाइक बना उली जवाहिं विक्कता निचेद्ट सब्सक्राइब यहाद हो अगर आपके सब्सक्राइब करीकुल प्रक्षाइब में इवीच जो इंफोमेशन आए वे जड़ी हो काफी अड़वांस जड़िया हर एक लेवल थे क्लास देवेचे हुंधी जान दिया है एडवांस सिंपल ठू कंप्लेक्स करिकुलम अपना जानदा रहन है सिंप्ल ता शुरू होके कंप्लेक्स तक जानदा है लेकिन थीम्स देओं सेम हमारे न Nieे कि जो पहली क्लास जो आप ए82 शिरू आप थे चार इड़ हो चिरा कुछ दॉसरा ओर नमाध हो सिखना जब में कर देख़ा है लेकिन उसने खेल नांल करता तुम्हें तुसी देख सब्सक्राइब एक लूप दी तरह चल दा है जदो यह पहला लूप इत्थी आफ फर्स्ट जा रहे है इत्ते जाके नमा जड़ी चीज शुरू हो गया है लेकिन पहली वी जड़ी इत्थी हो अवेलेबल है तुसी देख सब्सक्राइब पुराना वा करदा है और करना चीद और सिंपल टूब कॉम्प्लेक से जाना है को ज्यादा दा इससे सब्जेक्ट देवी चैwe पर जचे मिल दी जाना है टी कंप्लेक्स नोलेज जी बच्चे मिल दी जाना है इस तरह दा करीकुलम दी गल जड़ी आ और ये थेोरी देवीच किती है सो उन्हाने बोले कि जड़ा करीकुल में बच्चे ली स्कैफोल्डिंग दा काम करदा होना चाहिद है कि उस तरह दा होवे कि उसनों मदद मिले इका हाई लेवल डिवेल्पमेंटल स्टेज दे पॉंचन दे लिए जो लर्निंग है वो तिन स्टेज दे वी चोदी हुन दिया सारे अपनी थिरी दित्ती है कुँए ले कि इना ने कहाए कि बच्चे खुद एक्टिव पाटिस्पेशन करके डिसकावर करके अपनी ओलेज नों कंस्ट्रक कर देने त्योंना ने स्टेज दिती है ने इना ट्री स्टेज दे वी चोदी हुना कि लिए सिक्फ़बोलिक अनेक्टिव दुसरे अकॉनिक तीसी सिंबोलिक इस दे तुसी अधर नेम्स भी याद रखे हो क्योंकि एक्जाम देवीच याता है एक्जाम देवीच इस तरह आ सकता है कि तो नो यह तिन स्टेजिस जडियां सीरीज वाइस लगानियां आ सकती है या किसे एक दा नेम इस तरह करके तुसी हमने तो यह कोईशन देपूछे जा सकते हैं स्कैफोल्डिंग अपत हम दसे सब्सक्राइब कंसेप जो है ब्रूनर ने दिता सी बाद देविच वैगोच्की ने इसनों अपनी थेरी देविच यूज की ता स्पाइरल करिकूलम दी गलते कोईशन हमेशा एक्टिव पाटिस्पेशन दे थ्रू ही चीजा सिख देने खुद अक्टिवली पाटिस्पेट कर दे और अपनी डिसकवर कर दें तो यह अपनी नोलेज नों कंस्ट्रक्ट करते हैं यह दोना देवी सिमिललेटी सी अगर गहल कर लिए तो डिवल्मेंट इस कॉंट लेकिन बुझस वाट रख्यों इंप्याजे डिसकंटिनिऊस दीजर कर दें लेकिन पॉइन धिरी और फोकस कर दी है लेंगविश ते जमिए आपठ पढ़ेयावी सिम्बोलिक रडी रिपरजेनेशन है उसदे विच बच्वागविश सिखता है यह नहीं लेंग्विश द प्याजे वेगोच्की दी थियोरी पढ़ांदे वेखे लेकिन वेखोच्की ने एवी गल की है कि पहली स्टेस देविचे विचार दोनों अलग-अलग सेप्रेट होंदे हैं तीन साल दी एश्टोबार जाके पाशार विचार दोनों आपसे वीचे इंटरडिपेंडेंट हो जानदे हैं उस तो बाद अगर पाश्मार्ट बीट्विचे ब्रूनर दी गल कर लिए तो सब तो बहुत पुएंट लेंगवच्ट वेल्पेंट यहागा क्योंकि दोनों ही जो है लेंगवच्ट वेल्पेंटे फोकस कर दें दूसरा दोनों ने अपनी थियोरी जेविच स् वेल्पेंट लेंट लेंटे इस वेल्पेंट ब्रूनर वेगोच्ट की आए उप तोनों कोंसेप्ट जड़ा चंग तरह समझाया हुएगा इसके जी जिवां ब्रूनर दी फुल थियोरी आपके दादी लग अपना फीडबेक मेंड लिए कोंमें सेक्शन देविच जरूर जी वीडियो वद्य लग गया वे ता प्लीज वीडियो नो लाइक करो वत्तो वद्य शियर करो ते नाली अपने चैनल नो जुरू सब्सक्राइब करो बैल आइकन नो प्रेस करके ओल ते जुरूर क्लिक कर ले न करवा थोड़ दक यूट्यूब दी नोटिफिकेशन नहीं आ पंदी तप्लीज टेलेगरम चैनल नो जुरूर जुरूर जुन करो थिंक यू